नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके चैनल PharmacyPoint में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, जिससे आने वाली सभी अपडेट्स आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि डिप्लोमा फार्मेसी फर्स्ट ईयर और डिप्लोमा फार्मेसी फाइनल ईयर में प्रैक्टिकल के नंबर कितने होते हैं और आपके और आपके कॉलेज से आपको कितना नंबर दिया जाता है, यानी कि जो आपका कॉलेज है उसके अधिकार में कितना नंबर होता है। तो मैं आपको पहले डिप्लोमा फार्मेसी फर्स्ट ईयर का रिजल्ट दिखा देता हूं। आप यहां पर देख सकते हैं board of technical education Uttar Pradesh Lucknow लिखा हुआ है और ये आपका फर्स्ट ईयर का रिजल्ट है। तो जो भी आपका रिजल्ट होता है ये आपका दो सेक्शन में होता है, एक आपका थ्योरी का होता है और एक आपका प्रैक्टिकल का होता है। तो चलिए पहले हम थ्योरी की बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट लिखा हुआ है, तो मैं आपको सेक्शन मैं आपको सेक्शन दिखा देता हूँ थ्योरी का। तो यहाँ से लेकर और यहाँ तक देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट 80 नंबर का और इसमें से इनको छप्पन नंबर मिला हुआ है, और फार्मास्यूटिक्स सेशनल लिखा हुआ है जो कि आपका 20 नंबर का होता है, जिसमें से कि इनको 18 नंबर मिला हुआ है। तो जहाँ भी आप इसमें 80 नंबर देख रहे हैं इसका आपको इसका आपको एग्जाम देना होता है। और जहाँ पे दोस्तों आप 20 नंबर देख रहे हैं ये आपका कॉलेज से जाता है। तो जो आपका 20 नंबर वाला है इसमें टोटल आपके 6 सब्जेक्ट हैं, यानी कि 120 नंबर ये टोटल होता है। तो दोस्तों ये हमारा 120 नंबर होता है, 120 नंबर ये हमारा होता है। तो इस 120 नंबर में से कॉलेज आपको नंबर देता है और कॉलेज आपको 100 नंबर भी दे सकता है और आपको 120 में से 120 नंबर भी दे सकता है, ये कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है। तो एक बात दोस्तों मैं आपको बताना भूल गया कि जो हमारा डिप्लोमा फार्मेसी फर्स्ट ईयर का एग्जाम है ये हमारा टोटल 1150 नंबर यानी कि 1150 नंबर का होता है। तो अब चलिए इसके बाद हम इसके बाद हम प्रैक्टिकल का सेक्शन देख लेते हैं। तो चलिए हम नीचे आते हैं। तो आप यहाँ पर क्लियर देख सकते हैं, यहाँ पे फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट लिखा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट लिखा हुआ है, नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं, और यहाँ से लेकर और यहाँ तक गेम्स एंड डिसिप्लिन तक। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट 80 नंबर लिखा हुआ है और फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट सेशनल 20 नंबर लिखा हुआ है। तो ये सभी आपका प्रैक्टिकल का नंबर होता है और प्रैक्टिकल का नंबर दोस्तों टोटल आपके कॉलेज से जाता है। तो इसमें आपको पांच सब्जेक्ट दोस्तों दिखाई दे रहे होंगे, इसमें आपको पांच सब्जेक्ट दिखाई दे रहे हैं। देखिए human anatomy and physiology, biochemistry and clinical pathology, pharmacognosy, pharmaceutical chemistry first and pharmaceutics first. तो दोस्तों यहाँ पर टोटल नंबर हमारे हो जाते हैं 500 नंबर हो जाते हैं दोस्तों, और ये 500 नंबर प्लस गेम एंड डिसिप्लिन के 50 नंबर, तो ये आपके गेम एंड डिसिप्लिन के 50 नंबर हो गए। प्लस दोस्तों इसके पहले मैंने आपको बताया थ्योरी में कि वहाँ से आपके 120 नंबर कॉलेज से जाते हैं। तो दोस्तों इस तरह आपका कितना होता है, ये 500 और ये हो गया 600 और ये 50 और 20। तो दो, दोस्तों इस तरह आपका टोटल इस तरह आपका टोटल 670 नंबर आपके कॉलेज से दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, 1150 में से 670 नंबर आपको आपके कॉलेज से दिया जाता है। और दोस्तों अगर आपका कॉलेज चाहे तो आपको 670 में से 670 भी दे सकता है, आपको 650 दे सकता है, 620 दे सकता है, 610 दे सकता है। तो ये 670 नंबर आपके कॉलेज के हाथ में होता है। तो चलिए इसके बाद हम डिप्लोमा फार्मेसी फाइनल ईयर की बात करते हैं। तो सेम चीज़, तो दोस्तों सेम प्रोसेस यहाँ भी लागू होता है। जो आपका रिजल्ट है इसमें दो सेक्शन होते हैं। पहला आपका सेक्शन थ्योरी का होता है। तो चलिए पहले हम थ्योरी की बात कर लेते हैं। तो यहाँ फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट लिखा हुआ है और यहाँ से लेकर hospital and clinical hospital and clinical pharmacy तक। देखिए दोस्तों, जहाँ पर भी आपका 80 नंबर लिखा हुआ है इसका आपको पेपर देना होता है, और जहाँ भी आपका 20 नंबर लिखा हुआ है सेशनल का, ये आपके कॉलेज से नंबर दिया जाता है। तो यहाँ भी छः सब्जेक्ट है, यानी कि 120 नंबर आपका कॉलेज से बन जाएगा। तो यहाँ पे आपका 120 नंबर आपके कॉलेज से बन जाएगा थ्योरी का जो आपका पेपर होता है उसका। तो इसमें से 120 नंबर आपके कॉलेज से आपको मिलेगा। और चलिए इसके बाद हम चलते हैं प्रैक्टिकल वाले सेक्शन में। तो हम प्रैक्टिकल वाले सेक्शन में आ चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है फार्मास्यूटिक्स सेकेंड से लेकर और गेम्स एंड डिसिप्लिन तक। नीचे आपको environmental education and disaster management दिखाई दे रहा होगा, इसका आपको पेपर देना होता है। तो इसमें लिखा है फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट 80 नंबर का टोटल होता है और फार्मास्यूटिक्स सेकंड सेशनल 20 नंबर का होता है। तो दोस्तों इस रेड वाले बॉक्स के अंदर आपको जो भी दिखाई दे रहा है इसका टोटल नंबर आपके कॉलेज से दिया जाता है। तो इसमें आपका 400 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है। आप इस बात को याद रखेंगे, 400 नंबर का आपका प्रैक्टिकल हो गया इसके अंदर। इसके अलावा 50 नंबर का आपका गेम एंड डिसिप्लिन हो गया, यानी कि ये टोटल नंबर हो गए आपके 400 प्लस 50 प्लस आपका थ्योरी से भी 120 नंबर आपका कॉलेज देता है, यानी कि दोस्तों ये आपके हो गए टोटल 570 नंबर। जी हाँ दोस्तों, ये जो हमारा 570 नंबर हमारा है, ये 570 नंबर हमको हमारे कॉलेज से दिया जाता है। और आप और दोस्तों आपका कॉलेज इस 570 में से आपको 570 नंबर दे सकता है, 560 नंबर दे सकता है, 520 नंबर दे, आपको 520 नंबर मिल सकता है। तो ये सभी आपके टोटल, ये सभी आपके टोटल कॉलेज और आपके बिहेवियर और आपके टीचर से रिलेशन पे डिपेंड करता है कि आपको कितना नंबर दिया जाता है। और जो आपका डिप्लोमा फार्मेसी फाइनल ईयर है ये आपका टोटल 1050 नंबर का होता है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगी, आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि उनको सही डिटेल पता लग सके कि आखिरकार प्रैक्टिकल एग्जाम कितने नंबर का होता है और उनको कॉलेज से कितना नंबर दिया जाता है। दोस्तों आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।